Hello family, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो ये वीडियो इसलिए मैंने बनाया है क्योंकि मैं अभी इसके पहले आपको सारा वीडियो मैंने शेयर की कर लिया है, क्योंकि ट्रैवलिंग का जो मैं यहाँ से गई, पहुँची मम्मी के घर पे, वो सारा मैंने आपके साथ शेयर कर लिया है। पर मैंने आपको बोला था कि मैं आपको बताऊंगी कि मैं यहाँ पे क्यों आई हूँ और अचानक से मुझे Emergency में यहाँ पे क्यों आना पड़ा। तो उस, उसका रीज़न ये था कि मेरी मम्मी की मतलब बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब हो गई थी, तो इसीलिए मुझे मुंबई आना पड़ा Emergency में। तो मैं कुछ मतलब किसी को शेयर भी नहीं पा, कर पाई, ना किसी को कुछ बता पाई। तो मैंने सोचा कि फुर्सत से एक वीडियो बनाती हूँ और आपके साथ मैं शेयर कर देती हूँ, क्योंकि आ, हर कोई भी जो भी देख रहा था मेरे रिलेटिव्स में या कुछ मतलब कि अचानक से आ गई, किसी को पता भी नहीं था, तो इसीलिए मैंने ये वीडियो शेयर कर दिया है कि सबको पता चल जाएगा कि मैं किस लिए आई हूँ और मेरे Emergency में जाने का रीज़न क्या था। मम्मी के आ, मतलब उनको बहुत ज़्यादा बैक पेन हो रहा था और उनके पैरों में बहुत ज़्यादा पेन था, बिल्कुल वो खड़ी भी नहीं हो पा रही थी और पूरी बॉडी में उनके स्वेलिंग हो गई थी और उनका फीवर कम से कम एक हफ्ते से था, जो कि मतलब जा ही नहीं रहा था। दो तीन बार, एक बार डॉक्टर ने दिया पाँच दिन की दवाई उनको, उससे कोई उनको आराम नहीं हुआ। फिर चेंज किया उसको, फिर दो तीन दिन दूसरी दवाई देखी, उससे भी उनको कोई मतलब खासा मतलब असर नहीं हुआ उससे भी। और मैंने एक दिन रात में फ़ोन किया मम्मी को, तो वो मतलब बहुत ज़्यादा उनको ठंडी लग रही थी और वो बहुत ज़्यादा रो रही थी वो, तो वो बहुत ज़्यादा रो रही थी और उन्होंने खाना भी नहीं खाया था। बोले कि सडन मेरे इतना दर्द चालू हो गया मेरी बॉडी में, मेरे पैरों में, कि मैं बिल्कुल खाना नहीं खाई, मैं बात नहीं कर पा रही थी, बस रोए जा रही थी, रोए जा रही थी। ये देख के मेरे हस्बैंड को भी बहुत ज़्यादा टेंशन हो गई। और अब मतलब मैं नहीं रोई, मतलब कि जितना मेरे हस्बैंड मेरी मम्मी के लिए रो रहे थे, वो रोए ही जा रहे थे, मॉम मतलब मैं इसको भेजता हूँ, तुरंत भेजता हूँ आप। वो मम्मी को या, मतलब दिल्ली भी आने को बोले थे, पर मम्मी वहाँ पे नहीं आई, क्योंकि वो बोली कि मैं आऊँगी तो फिर दादी कैसे रहेंगी। अब दादी मतलब मम्मी के पास ही रहती हैं दादी मेरी, और मेरा भाई भी है, फिर पापा भी हैं, तो इसीलिए मम्मी बोली कि मैं वहाँ पे आऊँगी तो यहाँ पे इनका सब क्या होगा। हमने बोला कि दादी को अंकल के पास आप भेज दो, तो बोली कि नहीं, वो लोग नहीं ले जाते हैं, तो मैं इनको बुज़ुर्गों को कहाँ भेजूँ, मतलब किसके भरोसे भेजूँ, हम ही तो एक हैं उनके लिए। तो मतलब बहुत सारी ऐसी कंडीशन थी जो वो दिल्ली भी नहीं आ पा रही थी। तो इसीलिए मेरे हस्बैंड ने मेरा टिकट तुरंत के तुरंत सेकेंड डे मम्मी हॉस्पिटल जाने वाली थी, बोली कि मैं कल सुबह डॉक्टर का अपॉइंटमेंट है, डॉक्टर जैसे बोलेंगे वैसे मैं आपको बताऊंगी, फिर ही टिकट करना, इतनी दूर से परेशान करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन वो मतलब नहीं माने, बोले नहीं, मतलब मम्मी इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम में है, तुम लोग मतलब किस काम के हो, तुमको जाना है जाओ। मुझे बोल रहे तुमको जाना है जाओ, नहीं तो मैं जाता हूँ।
और मेरी दोनों सिस्टर वहाँ पे तो मतलब मुंबई में ही हैं बट दोनों की जॉब है। दोनों नहीं आ सकते थे। मतलब कितने दिन आएँगे? एक दो दिन की छुट्टी लेकर आएँगे। तो मेरे हस्बैंड बोले, तुम जाओ, बच्चे होते किस काम के हैं, किस लिए होते हैं, इसीलिए तो होते हैं। तो उनको इतनी प्रॉब्लम है। तो इसीलिए मुझे Emergency में यहाँ आना पड़ा। मम्मी को मतलब अभी तो बेटर फील कर रही है वो मतलब दवा चेंज किए थे, उसके बाद से वो काफ़ी ठीक है मतलब उनको आराम है, बट उनकी बैक में अभी भी प्रॉब्लम है, वो थोड़ा सा चल लेती है, थोड़ी देर ज़्यादा खड़ी रह जाती हैं तो उनको दिक्कत होती है। तो मेरे हस्बैंड बोले कि जब उनको आराम हो जाएगा, उनको लगेगा कि हाँ अब वो पूरी तरीके से ठीक है, भले वो दस दिन में हो जाए, भले वो दो दिन में हो जाए, भले वो एक महीने में हो जाए मतलब जैसे भी उनको रिलैक्स लगेगा, तुम तभी आना, मैं यहाँ पे मैनेज कर लूँगा, मेरा खाने वाने का कुछ नहीं है, मैं बाहर से मंगा लूँगा, मैं मतलब कुछ भी कर लूँगा। पर बोले ज़िंदगी में सब कुछ मिल सकता है दोबारा, लेकिन माँ बाप दोबारा नहीं मिलते, माँ बाप एक ही बार मिलते हैं। तो इसलिए उनका पूरा ध्यान रखना, उनका पूरा ख्याल रखना। और ये बस मेरे हस्बैंड की ज़िद थी कि मैं मम्मी के पास जाऊँ। तो इसीलिए मैं Emergency में आ गई और वो मुझे ड्रॉप करने इसीलिए नहीं आ पाए थे क्योंकि एयरपोर्ट पे बस यही होता है कि बाहर से ही जाना पड़ता है। ट्रेन में है तो इंसान चलो जब तक ट्रेन नहीं जा रही है, दस पाँच मिनट आपके साथ बैठ सकता है, आपके साथ बातें कर सकता है, रह सकता है, आपके साथ ट्रेन में आके अंदर बैठा रहता है वो। पर एयरपोर्ट पे तो हमेशा यही होता है कि बाहर से ड्रॉप करके चले जाओ। हम अंदर गए, अंदर हम घंटों बैठे रहे, कोई फ़ायदा नहीं है। इसलिए मैंने बोला, ठंडी का टाइम है, आप मुझे ड्रॉप करने मत चलो, मैं चली जाऊँगी, मुझे यहाँ से गाड़ी बुक कर दो। <laughs> मैं और वहाँ से भी मतलब पापा को भी मैं नहीं बुला रही थी, पर काफ़ी रात हो गई थी, मेरी फ़्लाइट थी दस बजे लैंड करने वाली थी, बट वो यहाँ से ही लेट गई क्योंकि यहाँ पे रनवे, दिल्ली का रनवे जो था वो ख़राब था। ख़राब था मतलब कुछ प्रॉब्लम थी ऐसे ही, जो एक ही रनवे काम कर रहा था, तो उसकी वजह से एक डेढ़ घंटे डेढ़ घंटे मेरी फ़्लाइट डिले थी। तो मुझे बारह बारह बजे मतलब एयरपोर्ट पे उतरना पड़ा, इसलिए मैंने पापा को बुलाया था, नहीं तो मैं पापा को भी नहीं बुलाती। मेरे हस्बैंड ने बोला था पापा को भी मत परेशान करना, तो बोले कि मैं एयरपोर्ट से गाड़ी बुक कर दूँगा, तुम चली जाना, पापा को मत परेशान करना, उनको मत बुलाना। पर मतलब मुझसे ज़्यादा मेरे पेरेंट्स का ख्याल मेरे हस्बैंड रखते हैं कि मतलब उनको कोई दिक्कत नहीं हो, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं हो हमारी वजह से, मतलब कुछ भी नहीं ऐसा होता है। बस यही रीज़न था कि हम वहाँ पे मतलब मुंबई आने का मेरा यही रीज़न था कि मम्मी की हेल्थ थोड़ा सा डाउन थी। बाकी जो भी चीज़ें रहेगी मैं आपके साथ शेयर करूँगी, सारा वीडियो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। मे बी मैं ज़्यादा जब से आई हूँ ब्लॉग नहीं बना पाई हूँ, यहाँ पे व्लॉगिंग नहीं कर पाई हूँ मैं, और मेरा मूड भी नहीं कर रहा था करने का तो इसलिए मैंने नहीं किया। एक दो जो मैं करूँगी मैं आपके साथ शेयर कर दूँगी, ठीक है? तो आगे एक दो छोटा वीडियो है, वो आगे मैं आपके साथ शेयर कर दूँगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। I hope सबको पता चल गया होगा, सबके डाउट क्लियर हो गए होंगे। ठीक है, बाय बाय। मम्मा बोलिए सब छील के दे दो, इसका जूस बनेगा।
दोनों भाई आधा आधा पी लेना।
लाओ सब छील दो, इसका जूस बना देते हैं, लाओ।
दे दो इधर उधर ना करो।
रख लाओ रहते
अरे नीचे मत रखो ना, टेबल पे क्यों रख रहे हो? टेबल ऐसे देखो सब निकल रहा है, ये देखो क्या कर रहे हो आप, देखो ऐसे नहीं करते ना। जाओ।
पंचर है।
अनमोलू क्लास आपकी खत्म हो गई क्या?
अनमोल लेटे लेटे क्लास ले लो।
भैया आपकी क्लास फिनिश नहीं हुई है, तब भी आप नहीं ले रहे थे, मोबाइल बंद कर दिए थे ना।
हाँ अभी थोड़ी देर पहले।
हाँ?
ले जा रहे दोनों भाई को दे देगी।
ये सब क्या निकल रहा है?
आप ही तो कुछ बोलते थे।
ये ये क्या निकल रहा है?
आप क्या बोलते थे?
ये क्या निकल रहा है? पूछ।
हो गया कुछ नहीं निकलेगा इसमें से खत्म।
मम्मा
हम्म।
ये लास्ट क्लास है।
हो गई?
लास्ट हाँ लास्ट क्लास क्या करेंगे?
अच्छा ठीक है। हाँ जाओ कर लो।
लास्ट क्लास लास्ट क्लास के बाद क्या नीचे से।
अरे खुशबू है दोनों जने को दे दिया।
तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैं चाय बना रही थी, बाबू और उन दोनों ने जूस पी लिया था और मैं अपने लिए, दादी के लिए और मम्मी के लिए चाय बना रही थी, क्योंकि मम्मी को जाना था शाम के टाइम वहाँ पे फिजियोथेरेपी के लिए। तो मैं बोली कि मैं चाय बना देती हूँ, फिर ये लोग गार्डन नीचे खेलने के लिए चले जाएंगे। और मम्मी ने वो आ, क्या बोलते हैं उसको, फ़रा भी बनाया है, तो आगे मैं उसको आपको दिखा दूँगी, क्योंकि जैसा भी आपने देखा है मुझे फ़रा बहुत पसंद है। कई जगह उसको फ़रा बोलते हैं, भकोसा भी बोलते हैं, गोईठा भी बोलते हैं, और कई जगह पनगोजुआ, पता नहीं ऐसे कुछ तो है इलाहाबाद साइड कहीं तो और कुछ ऐसे बोलते हैं, मतलब सब जगह अलग अलग बोलते हैं। तो वो भी मम्मी बनाई थी, मुझे बहुत पसंद है। जैसा आपने अगर मेरा वीडियो देखा होगा तो जब मैं अपने ससुराल गई थी, लखनऊ गई थी, वहाँ पे भी मम्मी ने बनाया था मेरी पसंद का। और यहाँ पे भी देखिए मम्मी की तबीयत ख़राब है, वो बैठ नहीं पाती हैं, फिर भी उनको लग रहा था कि मैं क्या इसको बना दूँ। मैंने बोला मैं बनाती भी हूँ, खाती भी हूँ, पर मतलब इनका मन नहीं है मतलब मैं बनाऊँ और खाओ। तो ये देखिए तभी भी ये बना रही थी, तो बोली कि बना देती हूँ, खा लो, फिर उसके बाद ही मैं जाती हूँ शाम को, मतलब फिजियोथेरेपी के लिए जैसे जाना था। तो मम्मी अपना इधर ये तैयारी कर रही थी और उधर वो मैं चाय का बना रही थी।
ये बन गया था, फिर सब लोग खा लिए थे, बल्कि ये दो चना दाल वो सब पीसी हुई थी तो उसकी थोड़ी सी मैंने पकौड़ी भी मम्मी ने तल दिया था, वो भी मैंने खा लिया था। <laughs> तो सबको ही पता है कि जाओ तो मतलब कुछ ना कुछ दिन भर मिलता ही है, भले कितनी भी तबीयत ख़राब हो मम्मी की। तो यहाँ पे मम्मी वही बना रही हैं, आप देख सकते हो। मम्मी को मैंने बहुत ज़्यादा शेयर नहीं किया है वीडियो क्योंकि हाँ, मतलब वो कंफर्टेबल थोड़ा सा नहीं थी और उनकी थोड़ी तबीयत भी डाउन थी। तो मैंने कहा कि उनको थोड़ा ऑड सा लगेगा, इसीलिए मैं बहुत ज़्यादा शेयर नहीं कर पाई। बहुत ज़्यादा मैं वहाँ व्लॉगिंग ही नहीं की हूँ, एक दो वीडियो वहाँ के हैं जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, बाकी बहुत ज़्यादा है नहीं। तो ये देखिए हमारा फरा रेडी हो गया था, हम लोग खाने जा रहे थे। पहले मैंने दोनों बच्चों को दिया था, मम्मी ने उनको निकाल के दे दिया था। अनमोलू भैया ये लो देखो मम्मा क्या बनाई है, ये देखो मम्मा क्या बनाई है, देखो ये देखो क्या बनाई है, लो खाओ,
पापा उठाए।
लो खाओ, देखो देखो तो टेस्ट करो, लो लो देखो मैं यहाँ से कपड़ा हटा दूँ, देखो यहाँ पे रखे हो सब अपना।
बुखार हुआ है।
बुखार हुआ है तो खाओ, अच्छा लगेगा ना।
एक बार तेल बाल धो के आना पड़ेगा।
हाँ
अभी ये तेल लगा बाल धो के आना पड़ेगा पानी से।
क्यों?
तेल लगा ठंडे पानी से धो के।
अरे नहीं देखो मम्मी बुखार का था, इनकी तेल लगा के धुएँ क्या एक पड़े। लो जल्दी,
हाँ।
ज्यादा हीरोपंती मत बनो, खाओ। तो यहाँ पे आप देखिए बाबू के लिए निकाला था, चटनी बनाई है मम्मी ने और मुझे घी के साथ पसंद है तो घी के साथ बहुत अच्छा लगता है, आप लोग भी ट्राई करके देखना, बहुत अच्छा लगता है। और सिरका से, मुझे घी और सिरका से ज़्यादा पसंद है तो मैंने तीनों थोड़ा थोड़ा ले लिया था बेबी को टेस्ट कराने के लिए, जो उसको पसंद आएगा खाएगा। और यहाँ पे मैं भी थोड़ा, क्योंकि मेरा मन नहीं मान रहा था, मैंने थोड़ा सिरका के साथ खाया था। देखिए मेरा खट्टा खट्टा सा मन हो गया था। बाकी नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, नेक्स्ट ब्लॉग में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय। बहुत अच्छा फरा बना था, thank you.